Hello dear student, आज की क्लास में हम कर रहे हैं class 6 science NCERT chapter 5 separation of substance. ये इस चैप्टर का थर्ड क्लास है। पिछले दो क्लास में हमने Method of Separation का हैंड पिकिंग मेथड के बारे में जाना, विनोइंग के बारे में जाना, थ्रेशरिंग कैसे होता है उसके बारे में जाना, फिर हम सेविंग कैसे करते हैं मिक्सचर का उसके बारे में जाना। आज की क्लास में हम बाकी के Method of Separation करने वाले हैं। आज की क्लास में हम मेनली सॉलिड और लिक्विड के जो मिक्सचर है उसको कैसे सेपरेट करेंगे वो हम जानेंगे। सॉलिड और लिक्विड का मिक्सचर जैसे सैंड और वाटर का मिक्सचर, सॉइल और वाटर का मिक्सचर और कुछ मिक्सचर जैसे सैंड और साल्ट का मिक्सचर, ये सब मिक्सचर को हम विनोइंग से भी सेपरेट नहीं कर सकते, ना ही हैंड पिकिंग मेथड से। पिछले दो क्लास में जो हमने मेथड पढ़े हैं उस मेथड से, किसी भी मेथड से हम साल्ट और सैंड को सेपरेट नहीं कर सकते हैं। तो हम आज की क्लास में उसी सब टाइप के मिक्सचर को कैसे सेपरेट करेंगे वो पढ़ने वाले हैं। Solid from liquid is separate by sedimentation, decantation, filtration and evaporation. Solid और लिक्विड के मिक्सचर को हम Sedimentation, Decantation, Filteration और Evaporation जैसे Method of Separation से सेपरेट कर सकते हैं। तो सबसे पहला मेथड है हमारा Method of Separation में सॉलिड और लिक्विड का Sedimentation. तो हम जानेंगे पहले Sedimentation के बारे में। The setting down of heavier particles of insoluble solid in the liquid is called sedimentation. Sedimentation में वैसे मिक्सचर को हम सेपरेट करते हैं जिसमें इनसॉल्युबल सॉलिड का पार्टिकल्स किसी लिक्विड में हो, तो उसको हम सेपरेट करने के लिए Sedimentation मेथड का यूज करते हैं। इसमें अगर एक ग्लास में हमें सैंड या सॉइल का मिक्सचर दे दिया जाए और उसमें पानी डाल के, तो उसको हम इसको सैंड और सॉइल को वाटर से हम कैसे सेपरेट करेंगे? तो आप देखिएगा कि अगर एक ग्लास सैंड और सॉइल का वाटर के साथ मिक्सचर वाला है तो उसको कुछ देर के लिए आप छोड़ दीजिएगा, तो जो सॉलिड पार्टिकल्स है जो इनसॉल्युबल है वाटर में, वो वाटर के ग्लास के बॉटम में बैठ जाता है और ऊपर जितने भी पानी होते हैं वो फ्रेश पानी होते हैं। आप फिगर में देख सकते हैं कि Sedimentation हम कैसे, जो इनसॉल्युबल सॉलिड है वाटर में उसको हम कैसे सेपरेट करेंगे Sedimentation मेथड से। उसमें कुछ देर के लिए उस ग्लास के पानी को छोड़ दिया जाए तो जो भी सॉलिड पार्टिकल्स है वाटर में बैठ जाता है, तो उसे हम Sedimentation कहते हैं। इस मेथड को हम Sedimentation कहते हैं। Setting down of heavier particles of insoluble solid in the liquid. इसमें सेटिंग ग्लास के तल में जो बैठ जाता है सैंड या सॉइल जो होता है और ऊपर का वाटर पूरा फ्रेश हो जाता है। आप पॉन्ड के वाटर को भी लेके देख सकते हैं या किसी रिवर के वाटर को, उसमें मड और वाटर का मिक्सचर होता है या सॉइल और वाटर का मिक्सचर होता है। तो उस वाटर को अगर हम एक कंटेनर में थोड़ी देर के लिए छोड़ दें तो उसमें जितने भी सॉलिड पार्टिकल्स है जैसे सैंड हो गया, सॉइल हो गया, ये सब वाटर के तल में बैठ जाता है और ऊपर का जितने भी वाटर है वो फ्रेश वाटर हो जाता है। तो फिर हम इस मेथड से Sedimentation से हम वाटर और सॉलिड पार्टिकल्स के मिक्सचर को सेपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट मेथड है Decantation. Decantation क्या है? The process of separating clear liquid without disturbing the settled solid particles is called decantation.
Sedimentation के साथ साथ Decantation से भी हम सॉलिड के पार्टिकल्स जो वाटर में मिला हुआ है उसको हम ये सेपरेट कर सकते हैं। जैसे अगर वो ग्लास को हम थोड़ी देर के लिए छोड़ दिए तो उसमें जो सैंड और सॉइल है वो वाटर ग्लास के तल में बैठ गया। अब हम उस ग्लास से जो वाटर ऊपर में फ्रेश वाला है उसको हम दूसरे ग्लास में सेपरेट कर लेते हैं, तो उसे हम Decantation बोलते हैं। इस मेथड से भी सॉलिड और लिक्विड के पार्टिकल्स को हम सेपरेट कर सकते हैं। ये आप फिगर में देख सकते हैं, Sedimentation और Decantation दोनों मेथड से सॉलिड और लिक्विड के मिक्सचर को हम सेपरेट कर सकते हैं। इस Sedimentation और Decantation के मेथड से हम ऑयल और वाटर का मिक्सचर, ऑयल जो होता है वो इमिसिबल लिक्विड होता है, वो वाटर में सॉल्युबल नहीं होता है। तो Sedimentation और Decantation मेथड से भी हम ऑयल और वाटर को हम सेपरेट कर सकते हैं। ऑयल और वाटर के मिक्सचर को किसी भी कंटेनर में हम रख के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे तो ऑयल जो होता है वो वाटर पे तैरते रहता है, फ्लोट करता है। फिर उसके बाद हम ऑयल को दूसरे ग्लास, दूसरे कंटेनर में शिफ्ट कर लेंगे तो ऑयल और वाटर Decantation से दूसरे कंटेनर में अगर हम शिफ्ट कर लिए तो उस मेथड को क्या बोलेंगे, Decantation. और उस मिक्सचर को हम थोड़ी देर के लिए छोड़ दिए जिससे ऑयल और वाटर सेपरेट हो गया, उसे हम बोलेंगे Sedimentation. तो इस मेथड से हम लिक्विड और लिक्विड को भी सेपरेट कर सकते हैं, जैसे ऑयल और वाटर के मिक्सचर को। तो आप फिगर में देख सकते हैं कि Sedimentation और Decantation प्रोसेस कैसे होता है। नेक्स्ट मेथड है filtration. Filtration is used for separating solid impurity, solid impurity from a liquid using a filter like filter paper. Filtration method का यूज भी हम वैसे मिक्सचर को सेपरेट करने में करते हैं जिसमें सॉलिड और लिक्विड का मिक्सचर हो और वो जो सॉलिड हो वो लिक्विड में इनसॉल्युबल हो, उस टाइप के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए हम Filteration मेथड का यूज करते हैं। जैसे सैंड और वाटर का मिक्सचर, टी और टी के लीफ का मिक्सचर जो होता है उसको भी हम सेपरेट करने के लिए फिल्टर पेपर का यूज करते हैं, स्टेनर का यूज करते हैं। Filteration मेथड का यूज सॉलिड और लिक्विड मिक्सचर में, जिसमें सॉलिड जो होता है इम्प्योरिटी वो लिक्विड में, वो लिक्विड में इनसॉल्युबल हो, तो उस टाइप के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए हम Filteration मेथड का यूज करते हैं। Filteration मेथड कैसे करते हैं वो आप फिगर में देख सकते हैं। आप में भी Filteration मेथड का यूज कर सकते हैं। वाटर और सैंड के मिक्सचर को आप फिल्टर पेपर से फिल्टर करके दोनों को सेपरेट कर सकते हैं। सैंड रिवर का जो वाटर होता है वो फिल्टर जो होके हर जगह सप्लाई जो होता है वो भी Filteration मेथड से उसे फिल्टर किया जाता है। रिवर के वाटर में बहुत टाइप के मड होते हैं, सॉइल होते हैं, फिर स्टोन सब होते हैं, उसको सैंड होते हैं, उसको सेपरेट करने के लिए भी Filteration मेथड का यूज किया जाता है। इस मेथड में वैसे इम्प्योरिटी को सेपरेट किया जाता है वाटर से जो वाटर में इनसॉल्युबल हो, तो Filteration मेथड से वो सभी इनसॉल्युबल इम्प्योरिटी जो होता है वो फिल्टर हो जाता है। तो इस मेथड का यूज हम सॉलिड और लिक्विड के मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए करते हैं। आप फिगर में देख के समझ सकते हैं कि Filteration मेथड कैसे यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे Evaporation.
Evaporation is the process of changing of a liquid into vapour. This process is used to recover a solid substance from its solution. Evaporation हम किसे कहते हैं वो हम सबसे पहले जान लेते हैं। Evaporation हम उसे बोलते हैं जिसमें लिक्विड जो होता है वो वेपर में चेंज होता है, गैस में चेंज होता है। इस प्रोसेस को हम evaporation बोलते हैं। Evaporation मेथड से भी हम वैसे लिक्विड और सॉलिड के मिक्सचर को सेपरेट कर सकते हैं जो सॉलिड लिक्विड में सॉल्युबल हो। जैसे साल्ट और वाटर के मिक्सचर को हम Evaporation मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। फिर शुगर और वाटर के भी मिक्सचर को हम Evaporation से सेपरेट कर सकते हैं, क्योंकि साल्ट और शुगर दोनों जो है वाटर में सॉल्युबल होता है। तो जो वाटर में सॉल्युबल हो गया उसे ना तो हम Filteration मेथड से सेपरेट कर सकते हैं, ना ही विनोइंग ना ही सीविंग। तो उसे हम इवेपोरेट इवेपोरेट करके उस मिक्सचर को हम साल्ट और वाटर को सेपरेट कर सकते हैं या शुगर और वाटर को सेपरेट कर सकते हैं। Evaporation में जो लिक्विड होता है वो गैस में चेंज हो जाता है, वेपर में। उसी मेथड को हम बोलते हैं Evaporation. लिक्विड जो होता है वो वेपर में चेंज हो जाता है, उसे हम Evaporation बोलते हैं। इसमें सॉलिड सब्सटेंस को उसके सॉल्यूशन से सेपरेट किया जाता है और सॉलिड वैसे सब्सटेंस जो वाटर में सॉल्युबल हो तो उसे हम Evaporation मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। फिगर में आप देख सकते हैं कि Evaporation मेथड से हम कैसे सॉल्युबल सब्सटेंस को मिक्सचर से सेपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे condensation. Condensation is the process of changing a gas or a vapor into a liquid by cooling. Condensation process वैसे प्रोसेस को कहते हैं जिसमें वेपर जो है वो कूल होके लिक्विड में चेंज हो जाए। जब आप बॉयल वाटर को देखेंगे तो उसे किसी बर्तन से ढक देंगे तो उसमें छोटे-छोटे बूंद थोड़ी देर बाद वाटर का आप देखेंगे तो वो condensation मेथड्स के द्वारा ही वो जो वेपर है वो कूल होके वाटर में चेंज हो गया है। वही जब वाटर बॉयल होते रहता है तो उसका भाप निकलता है, लिक्विड से वेपर में चेंज होता है, उसे हम Evaporation कहते हैं। और वही भाप जब कूल होके ठंडा होके लिक्विड में फिर चेंज हो जाता है उसे हम condensation बोलते हैं। Condensation जो होता है वो Evaporation का जस्ट उल्टा होता है। Evaporation में लिक्विड जो है वो वेपर में चेंज होता है, वही condensation में वेपर जो है वो लिक्विड में चेंज होता है कूल होके। इस condensation से भी हम जो सॉलिड और लिक्विड का मिक्सचर है, जैसे साल्ट वाटर का मिक्सचर, शुगर और वाटर का मिक्सचर, इस मेथड से भी हम उसे सेपरेट कर सकते हैं। तो आज की क्लास में हमने जाना उस टाइप के मिक्सचर को सेपरेट करना जो सॉलिड और लिक्विड का हो। सॉलिड और लिक्विड के मिक्सचर में जैसे कुछ सॉलिड जो होते हैं वो वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं, जैसे सैंड हो गया, सॉइल हो गया, ये सब वाटर में इनसॉल्युबल है, तो उसे हम Sedimentation, Decantation या Filteration से सेपरेट कर सकते हैं। फिर लिक्विड और लिक्विड का भी जैसे ऑयल हो गया और वाटर हो गया, ये दोनों भी वाटर में इनसॉल्युबल होता है। ऑयल जो होता है वो वाटर में सॉल्युबल नहीं होता है, ऑयल इमिसिबल लिक्विड में आता है, तो उसे भी हम Sedimentation और Decantation मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। अब फिर दूसरा मिक्सचर हम उस टाइप के देखें जो सॉलिड और लिक्विड में, जो सॉलिड वाटर में सॉल्युबल हो, जैसे साल्ट जैसे साल्ट हो गया, शुगर हो गया, ये सब वाटर में सोलूबल है, तो उस टाइप के मिक्सचर जो होता है उसे हम evaporation और condensation मेथड से सेपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे चर्निंग। चर्निंग मेथड क्या होता है, फिर हम देखेंगे सेचुरेटेड सॉल्यूशन किसे बोलते हैं और अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन किसे कहा जाता है।